आज मैं जिस तरीके से आपको गाजर का हलवा बनाना बताऊंगी वो बहुत ही जल्दी बनके तैयार होता है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनता है। तो इस गाजर के हलवे को आज हमने कैसे बनाया, चलिए बनाना शुरू करते हैं। गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक के जी गाजर को अच्छे से धो के छील लिया है। यहाँ पे मैंने ली है एक बाउल मलाई। अगर आपके घर में एक से दो दिन तक की मलाई हो तो ही आप ले, ज़्यादा दिनों की मलाई ना ले। एक के जी हमने यहाँ पे लिया है दूध। दूध यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर पे है। गाजर को कद्दूकस करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक ग्रेटर लिया है, उस ग्रेटर की सहायता से हम पूरी गाजर को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे सभी गाजरों को लगभग एक के जी के करीब ये गाजर है, इसे ग्रेट कर लिया। गैस पे एक बड़ी कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के Desi Ghee. घी के थोड़े से गर्म होने के बाद में हम उसमें डालेंगे जो गाजर हमने कद्दूकस करके रखी थी उसे। गाजर को अगर हम घी में इस तरह से तीन चार मिनट तक भूनते हैं तो हलवे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये वाला प्रोसेस आप ज़रूर करें। Desi Ghee डालने के बाद मैं सभी गाजर को कढ़ाई में डाल दूंगी और इसे लगातार हम चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक सेकेंगे घी में। इस तरह से हमें लगातार गाजर को चलाते रहना है। तीन से चार मिनट में आप देखेंगे गाजर का कलर एकदम से चेंज हो जाएगा। मैंने गाजरों को लगातार चार मिनट तक इस तरह से लगातार चम्मच से चलाते हुए घी में भूना है। आप देख सकते हैं गाजर का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो जो हमने एक के जी दूध लिया था वो हम इसमें डाल देंगे। पूरा दूध हमें इसमें डाल देना है। दूध और गाजर की मात्रा अगर बराबर होती है तो बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है। इसी के साथ जो एक कटोरी हमने मलाई ली थी उसे भी डाल देंगे। अब इसे हमें लगातार चलाना है और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे तेज़ ही रखा है। तेज़ गैस पे हम इसे एक उबाल आने तक उबलने देंगे। इस तरह से मैं इसे चला देती हूँ ताकि इसके अंदर जो मलाई वगैरह दूध है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें एक उबाल आने देते हैं। एक उबाल आने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे गाजर में हमारा एक उबाल आ गया है। अब इसमें हम लगातार इस गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे मीडियम टू हाई ही रखना है और इस तरह से हमें लगातार हलवे को चलाते रहना है। थोड़ी थोड़ी देर में दो से तीन मिनट बाद आप अच्छे से चला दें ताकि नीचे तली में दूध ना चिपके। और इसे हमें लगातार चलाते हुए इसी तरह से पूरे हलवे को पकाना है। थोड़ी थोड़ी देर में मैं इसे चलाती रहूँगी।
हलवे को पकते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं फ्रेंड, और आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट बाद में इसका जो दूध था वो सूख के लगभग आधा हो गया है। दूध और मलाई एकदम अच्छे से गाजर में मिक्स हो रहे हैं। अब इसे हम इसी तरह से और सेकेंगे। पूरे हलवे को पकते हुए लगभग यहाँ पे आधे घंटे का समय हो गया है। थोड़ी थोड़ी देर में मैं इस तरह से हलवे को लगातार चला रही थी। इसे हमें एकदम से छोड़ना नहीं है, नहीं तो हलवा चिपक जाएगा। आधे घंटे बाद में मैं इसमें कुछ बादाम, मैंने यहाँ पे 10 से 12 बादाम को छोटे टुकड़ों में काट लिया, उसे डाल दूँगी। 10-12 काजू उसे भी मैंने छोटे टुकड़ों में काटा है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। आप किशमिश भी डाल सकते हैं, जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और इसे ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद फिर से चला देंगे। अब इसमें मैं डालूँगी लगभग 3/4 कप के करीब चीनी। चीनी आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना मीठा आप खाना पसंद करें उतना ही मीठा आप इसमें डालें। चीनी डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से चला देंगे और जब आप चीनी डालोगे तो देखोगे कि हलवा फिर से थोड़ा सा पतला हो जाएगा, क्योंकि चीनी का भी अपनी चाशनी छोड़ती है। इसलिए हमें यहाँ पे अब गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देना है ताकि हलवा हमारा चिपके नहीं। और स्लो गैस पे अब हमें हलवे को पकाना है, लगातार 1-2 मिनट तक इसी तरह से लगातार चलाते हुए पकाना है। चीनी डालने के बाद मैंने हलवे को लगातार 1-2 मिनट बाद इस तरह से चम्मच से चलाते हुए पकाया और लगभग 45 मिनट हो गए पूरे हलवे को पकते हुए। अब हलवा हमारा बिल्कुल तैयार है। अब इसमें मैं डालूंगी 1 चम्मच इलायची पाउडर। आप इलायची पाउडर ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं तो आप इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं। अब हमारा गाजर का यम्मी यम्मी गर्मा गर्म हलवा बिल्कुल तैयार है, शादी पार्टियों वाला। अब इसे मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। मैंने हलवे को सर्व कर दिया है फ्रेंड। अब इसके ऊपर से आप अपने पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स को गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बादाम और काजू को गार्निश करूँगी, जिन्हें मैंने कतरन में काट लिया है। तो एक साइड से मैं थोड़े से बादाम इसके ऊपर से इस तरह से गार्निश कर दूँगी, दूसरी साइड से काजू इसमें गार्निश कर दूंगी। अगर आपके पास किशमिश है तो आप बीच में इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। तो ये देखिए झटपट बन के तैयार हो गया हमारा बिल्कुल शादी पार्टियों जैसा गाजर का हलवा। तो इस विंटर सीजन आप इसे बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हलवे की रेसिपी कैसी लगी friend. Thank you, bye bye.